दोस्तो स्वागत आपका हमारे इस वीडियो में इस समय महज बाबू का ये वीडियो खुब वाइरल हो रहा है क्योंकि इसमें वो हिंदी डायलोग बोलते नजर आ रहे हैं जो उनकी रियल आवाज में हैं जो कमाल का है हिंदी दर्सक इस डायलोग को सुनकर काफी खुस हो रहे हैं वैसे आपको बता दे हमने ये वीडियो पहले ही फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर सेयर कर दिया था इसलिए आपको बोल रहे हैं कि आप हमें इस्टाग्राम और फेस्बूक पर फोलो जरूर करें लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में हैं क्योंकि हम वहाँ एसे कई वीडियो शेयर करते हैं आपको बता दे ये डायलोग महेज बाबू की नई फिल्म सरीलरू नीकेवरू का है जो इस समय बोक्स ओफिस पर धूम मचा रही है महेज बाबू की फिल्म सरीलरू नीकेवरू को रिलीज हुए एक हफता हो चुका है इसके बावजूद फिल्म वर्ल्ड वाइट बोक्स ओफिस पर सांदार कमाई कर रही है सरीलरू नीकेवरू इस साल की पहली यसी तेलगू फिल्म है जिसने 100 करोड रुपे का आकड़ा चु लिया है फिल्म ने रिलीज के पहले दिन लगबख 46 करोड का बिजनिस किया था इस लिहास से फिल्म की कमाई 10 दिनों में 200 करोड के आस पास पहुँच गई है फिल्म ने 10 दिनों में 200 करोड का आकड़ा पार कर लिया है यह फिल्म साउथ इंडेस्ट्री के सुपरिस्टार महेश के करियर की 26 वी फिल्म है महेश की लगबख हर फिल्म 100 करोड के उपर कमाती है जिसके चलते उन्हें ब्लोकबस्टर का बाब भी कहा जाता है वेशे हिंदी के लिए तो आपको इस फिल्म के लिए इंतिजार करना होगा वेशे आपको ये हिंदी डायलोग केसा लगा कमेंट जरूर करें धन्यवाद और क्या भे तुमने गाली दिया मैंने गोली दिया